हकीकत ये है कि माप बाप के सिवा कोई अपना नहीं होता आप कैसे दिखते हो ये मेटर नहीं करता बाई साब आप क्या हो मेटर ये करता है त कैसी के सहारे नहीं अपने होसलों पर आसमान चुमा करते हैं कि जनाब किसी के सहारे नहीं अपने होसलों पर आसमान चुमा करते हैं हाँ वो परिंदे हैं जो आजात गुमा करते हैं नेरा पहला प्यार भी तुम हो पर आखरी भी तुम ही रहोगी अरे लौडा मेरा अच्छी खासी एज है अच्छी खासी पसनालिटी है गर्ल्फेंड नहीं है अभी वर्काउट ही गल्फेंड है उसके अलवाग अपनी महुपत अपने पास रख मेडम तुस्से ज़्यादा प्यार मुझे मेरी मा करती है हकीकत ये है कि माबाप के सिवा कोई अपना नहीं होता जिन्होंने मुझे खोया है मैं उन्हें बस एक ही चीज कहूँगा महेंगी चीजे सस्ते लोगों के लिए नहीं होती दिल तो आशिकों के पास होता है हम तो गुन्ने जिगर रखने है लड़की अगर दिल तोड़ कर जाया ना मेरे भाई तो दारू की बॉटल नहीं डंबल्स उठाओ कुछ रास्ता लिख देगा कुछ मैं लिख दूँगा तुम लिखते जाओ मुश्किल ना मन्जिल लिख दूँगा बाई तुम अजे ले दुनिया का तो काम है जलना और जलना बनते भी है तेरे बाई ने आग भी तो लगा रखी है जिम्बी एक नशा है और आज कल हम बहुत नशे में अगर रिस्पॉंड करना चाहते हो उसकी बात को जो आपको बुरी लगी है हो सकता है किसी की बात आपके दिल पे लगी भी हो रिस्पॉंड करना चाहते हो इतना कामयाब हो जाओ कि तुम से मिलने कुल ये तरस जायो आदमी जिसने तुम्हारी बत्ती में आग लगाई थी अमरीच पुरी साब का एक डालॉक था सनी देवल की फिल्म में गुस्से को बालना सीख परिशान होने के लिए नहीं आए परिशान करने के लिए अमरीच पुरी साब का गुंडा है जब गुस्से में आता है वहां खड़े लोग भाग जाते है जब सेरी के लोग उसे पसंद करते हैं नहीं करते हैं बिलकुल नहीं करते हैं बस दो तीन मवाली लड़के उसके दोस्त हैं एरिया के बाकी सब ही लोग उससे तंग आ चुके हैं सर और पिछले आठ सालों में वो इतना बड़ा भाई बन गया है कि हम उसे हाथ भी किसमत ने साथ दिया तो नजारा देखने लाएग होगा पड़ोगे लिखोगे होगे नवाब खिलोगे कूदोगे होगे खराब ये बदल दिया आप लोगों ने कित की पूरी ठोग ठोग राखदा ते जिर पे जान ले वाच्षाओं कराखदा